Assalamualaikum welcome to student tube आज के इस लेक्चर में चप्र 7 आइकॉम पार्ट 1 बिजनस मैथ पुकर शाहिद जमाल की चप्र है मैट्रिस इन डिटर्मिनेंट कुछन है हमाई पास find x and y using kramar's rule तो यहाँ पर kramar's rule के जरीए इस equation को solve करेंगे तो x and y के value आ जाएगी तो पहले d देखते हैं d में होता है a1 और b1 यानि के 3, 5, 2 and minus 3 फिर dx में होता है c and b यानि के 1, 2, 2 और minus 3 dy में होती है value a और c की so 3, 5, 1 and 2 ठीक है so d के लिए 3 multiply by minus 3 minus 5 multiply by 2 so 3, 3 is a 9 minus का minus 5, 2 is a 10 so यह हो गया minus का 19 फिर dx के लिए 1 multiply by minus 3 minus 2 multiply by 2 minus 3 minus 2, 2 is a 4 तो यह हो गया minus का 7 फिर dy, dy है हमाई पस 3 multiply by 2 minus 5 multiply by 1 so 3, 2 is a 6 minus 5, 1 is a 5 so यह हो गया 1 x के लिए dx upon d, y के लिए dy upon d so dx क्या है हमारे पास minus 7, d है हमारे पास minus 19, dy है हमारे पास 1, d है हमारे पास minus 19 तो यह जो है वो मजीद solve नहीं हो सकते, तो यहाँ पर minus जो है वो हम उपर कर देंगे, यहाँ पर minus minus cancel हो जाएगा, तो यहाँ पर minus अगर हम उपर कर दें, तो यह हो जाएगा, minus 1 upon 19, ठीक है, answer तो यह था question, अमीद करती हूँ कि आपको अच्छे समझ आ गया होगा, वीडियो helpful रहा हो, तो आपने से करना है, like, share and channel पर new है, तो subscribe कि ये बगएर मच जाएगा, बिलते हैं next video में, तब तक के लिए, अल्ला हाफिज